नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज से हमारी लास्ट बुक हम शुरू कर रहे हैं। सात बुक हमारी पहले ही कंप्लीट वो हो चुकी हैं। अगर उनमें आपको ऐसा लगे कि कोई टॉपिक आपके कम समझ में आए तो आप बता सकते हैं हमारा जो पर्टिकुलर ग्रुप बना हुआ है उसके ऊपर, है ना, हम उस टॉपिक को दोबारा से वो कर लेंगे, है ना। चार अप्रैल के बाद टाइम मिलेगा, वहाँ पर हम दोबारा से उस टॉपिक को समझ लेंगे, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट एकदम बढ़िया से सब टॉपिक को समझ में आने चाहिए। अब बात करते हैं टू की। तो ये देखिए, एक ऐसा टॉपिक है जो लगभग जो आपकी सेकंड ग्रेड की तैयारी करते हैं फिफ्टी परसेंट, उनमें से भी ये फिफ्टी परसेंट है वो नहीं पढ़ते हैं ना। ऐसा टॉपिक है टू डी कि जो बच्चे आपकी तैयारी करते हैं ना, फार्म भरने वालों की बात है वो नहीं कर रहा हूँ मैं, जो तैयारी करते हैं कोचिंगों के अंदर वो भी पचास परसेंट ऐसे होते हैं कि टू डी को छोड़ देते हैं कि हाँ इसमें से लगभग मान लीजिए आठ या नौ क्वेश्चन वो पूछे जाते हैं तो आठ नौ परसेंट मैं छोड़ देता हूँ, है ना, क्योंकि समझ में नहीं आती है। लेकिन ये बुक अगर आप देखेंगे तो आठ या नौ ही नहीं है। 2016 का पेपर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे लगभग 15 परसेंट इस बुक में से वो पूछे गए थे। अब जो टू डी नहीं पढ़ेगा वो थ्री डी भी नहीं पढ़ेगा, और थ्री डी से आप सबको पता है कि लगभग छः या सात है वो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो टोटल अस्सी में से, है ना, एग्जाम देने से पहले ही लगभग आप इक्कीस या बाईस परसेंट वो पीछे हो रहे हैं। लेकिन आप ये समझना कि टू डी बुक का आपने अपने मन के अंदर वो हवा बना रखा है कि ये हार्ड है, मेरे समझ में नहीं आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। हाँ, आप मान सकते हैं कि कुछ कंसेप्ट इसके अंदर वो हार्ड होंगे या फिर कुछ डेरिवेशन वो लंबे होंगे, है ना, उसके अंदर टाइम वो ज़्यादा लगेगा। लेकिन ऐसा तो नहीं है कि नौ परसेंट आएंगे, नौ में से नौ ही आप वो नहीं कर पाएंगे, लेकिन पढ़ेंगे तब तो कर पाएंगे इसमें से कुछ, है ना। कुछ नहीं, सत्तर या अस्सी परसेंट की गारंटी मेरी है, है ना। आगे आने वाले ये दस बारह दिन आप देख लेना, इससे बुक में से काफ़ी क्वेश्चन है ना, टू डी और थ्री डी, थ्री डी आप पढ़ चुके हैं, थ्री डी में से लगभग नब्बे परसेंट का रेशियो रहता है आपकी बुक का, है ना। और मैंने आपको दो हज़ार अठारह सोलह सभी पेपर वो भेजे भी थे, पूरी पीडीएफ बना के आपको सेंड आउट कर दी। अब टू डी के अंदर आप देख लेना, कम से कम सत्तर या अस्सी परसेंट आपको बाकायदा आपकी बुक में से क्वेश्चन वो मिलेंगे। तो यार इस बुक को तो एकदम बढ़िया से आप कर सकते हैं, है ना, क्योंकि इतना ही तो है। अब आपके पास अगर फिक्स कोई दे दे, जैसे रीट के अंदर आपके पास फिक्स सिलेबस था कि आपको ये बुक पढ़नी है छः से दस, लेकिन उसके अंदर भी कई जने क्या होते हैं कि नहीं मैं तो ग्यारहवीं और बारहवीं पढ़ूंगा, अब जो पढ़ेगा वो तो पढ़ेगा, है ना, और क्वेश्चन कहाँ से है, सात आठ नौ में से, वही बात यहाँ पे है ना। अब आप सबको पता है कि पेपर कहाँ से आना है, ओल्ड बुक से आना है, लेकिन कई क्या कहते हैं नहीं मैं तो आई I T वो करूँगा। अब आई I T आप कर लो भाई, है ना, कौन मना कर रहा है, आई I T वो पढ़ लो, लेकिन जब आपके काम की बात है ही नहीं, क्योंकि आई I T तो आप टीचर बनने के बाद भी पढ़ सकते हैं वो बुक तो, है ना। लेकिन आपको टीचर बनने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आप मान लेना वो टू डी और थ्री डी, टू डी और थ्री डी वाले के अंदर तो आपको सबसे ज़्यादा जोर ओल्ड बुक वाले क्वेश्चन के अंदर ही लगाना है, है ना, इसमें से बाहर क्वेश्चन नहीं जाता है। तो आप जो अलग-अलग जगह से पढ़ते हैं उसकी बजाय आपकी बुक का आपको पाँच दस पंद्रह बारह वो रिवीजन कर लेना है, ताकि क्वेश्चन देखें और उनको निकालने की जरूरत ही ना हुआ, है ना। डायरेक्ट है वो ऑप्शन ए बी सी के ऊपर वो क्लिक करें, है ना। ऐसी तैयारी आपकी होनी चाहिए। वो टू डी को एकदम बढ़िया से आप देखना, आराम से आप कर पाएंगे। और मैंने आपको क्वेश्चन वो बता दिए, इसके अंदर से आपकी एग्जाम में जनरली आठ या नौ प्रश्न वो आते हैं सिलेबस के हिसाब से। लेकिन कई बार क्या होता है, दो हज़ार सोलह का पेपर आप देखेंगे, है ना, तो उसके अंदर आपको पंद्रह परसेंट सिर्फ और सिर्फ टू डी वाली बुक से वो मिलेंगे, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है। और ये देखिए इसके अंदर मैं बात करूँ अलग अलग टॉपिक की, तो ये देखिए सबसे पहला टॉपिक जो आज हम डिस्कशन करेंगे आपका कार्तीय निर्देशांक, आप मान सकते हैं ना, पहला चैप्टर यही है। और यहाँ से हम क्या पढ़ेंगे, जैसे कोई तीन शीर्ष वो दे दिया त्रिभुज बनेगा, कौन सा त्रिभुज मतलब चार शीर्ष दे देंगे तो कौन सा चतुर्भुज बनेगा, नॉर्मल सी बातें हैं वो हम आज हम इस वीडियो के अंदर वो डिस्कशन करने वाले हैं। और यहाँ से मैंने आपको पहले भी बताया एक या दो प्रश्न वो पूछे जाते हैं इसे, है ना, कि कोई आपको तीन शीर्ष वो दे देगा और पूछ लेगा कौन सा त्रिभुज वो बन रहा है। अब ये चीज़ आपने वेक्टर के अंदर भी पढ़ी है, ये आप टेंथ वाले सिलेबस के अंदर भी पढ़ेंगे, है ना, और यहाँ पे टू डी के अंदर वापस से आप पढ़ रहे हैं, तो आपने तीन चार बार तो यहाँ पे वो पढ़ लिया सिलेबस के अंदर, पहले से जो आप जानते हो वो एक्स्ट्रा है, ठीक है। इसके बाद हम दूसरा टॉपिक क्या पढ़ेंगे, बिंदुपथ है वो पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा चैप्टर आपकी बुक के अंदर दे रखा है बिंदुपथ, यहाँ से भी आपके एग्जाम में एक परसेंट तो हंड्रेड परसेंट वो आता है। इसके बाद आपके पास क्या आएगा, सरल रेखा आएगा। अब सरल रेखा से कम से कम दो प्रश्न वो पूछे जाते हैं ना, सरल रेखा से कम से कम दो प्रश्न वो आएंगे, इंपॉर्टेंट है और एकदम से आसान है, ठीक है। अब तक जो मैंने आपको बताया इसमें से आपका मतलब जितने भी क्वेश्चन आएंगे हंड्रेड परसेंट आपका रिजल्ट होगा। मान लीजिए बिंदुपथ से एक आएगा, हंड्रेड परसेंट आपका सही हो जाएगा, सरल रेखा से दो प्रश्न आएंगे, दोनों आपके आराम से सही हो जाएंगे। और ये देखिए जो पहला चैप्टर है कार्य निर्देशांक के नाम से दे रखा है, यहाँ से भी जो एक या दो प्रश्न आते हैं वो आपके हंड्रेड परसेंट वो सही हो जाएंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे सरल रेखा युग्म, यहाँ से जनरली एक प्रश्न आता है ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, कई बार आता है कई बार नहीं आता है। और ये भी क्या एकदम से आसान है, इसमें से भी जो प्रश्न आएगा वो आपका गलत है वो नहीं होगा, ठीक है। एक प्रश्न आप मान सकते हैं या फिर नहीं भी आता है, कई बार ये भी ये भी होता है कि सरल रेखा युग्म से है वो प्रश्न नहीं बनता। फिर आपकी क्या आता है अक्षों का परिवर्तन, वो आप इसके अंदर भी शामिल कर सकते हैं और अलग से आपकी जो बुक है उसके अंदर फाइव नंबर का चैप्टर वो दे रखा है अक्षों का परिवर्तन, यहाँ से भी एक प्रश्न वो छोटा सा बनता है, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे वर्त, है ना, और वर्त से भी दो प्रश्न वो जनरली पूछे जाते हैं, ठीक है। वर्त से दो प्रश्न आते हैं, सरल रेखा से दो प्रश्न आते हैं, तो दो और दो चार तो ये हो गए, एक आपका बिंदुपथ से आता है तो पाँच, ठीक है, और एक या दो आप मान सकते हैं कि दो इसको मिला के, है ना, सरल रेखा युग्म को मिला के दो प्रश्न ये हो गए, तो ये देखिए सात हो गए, और बाकी के दो या तीन प्रश्न आपके आते हैं जो आपका आठवां चैप्टर है शंकु परिच्छेद, जिसके अंदर हम दीर्घवृत्त वो पढ़ेंगे, परवलय पढ़ेंगे, अति परवलय वो पढ़ेंगे, यहाँ से दो या तीन प्रश्न वो बनते हैं, तो टोटल लगभग आपके आठ नौ या दस प्रश्न वो आ सकते हैं। और मैंने आपको बताया 2016 के अंदर जैसे पंद्रह प्रश्न आ गए तो आ गए, है ना, उनकी मर्जी कितने भी दें, बीस भी दे दें, आप कुछ नहीं कर सकते, आप तो जो भी पर्सन आपके एग्जाम में मिले उनको आपको तो आंसर वो देना है, ठीक है, और वहाँ पे आपको आंसर देंगे तब आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो इंपॉर्टेंट बुक है, आराम से आप कर पाएंगे, ठीक है। ये देखिए वर्त तक तो एकदम से आसान है, और वर्त के बाद क्या होता है कि मतलब सब चीज़ हैं वो मिक्सअप में होने लगती हैं, तो आप साथ साथ पढ़ेंगे। और मैंने आपको बताया कि शॉर्ट नोट्स तो आपको बनाना ही है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक है ना, टू डी का आपको साथ साथ ही एक अलग से कुछ पेज है वो ले लेना है ना, आप अलग से कोई भी अगर आपने रजिस्टर वो डाल रखा है तो उसके अंदर ये सा, मतलब साथ साथ ही आप शॉर्ट नोट्स हैं वो बनाते चलते जाएं, है ना, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी शॉर्ट ट्रिक है, है ना। तो ये देखिए आपको शॉर्ट नोट्स हैं वो बनाने ही है। अब बात करते हैं हम, ये देखिए थोड़ा सा समझते हैं ना।
इसको मैं मिटाता हूँ। अभी देखिए कार्तीय निर्देशांक के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले तो आपको पता ही है कि कोई भी बिंदु आपको दे देगा, उसका अक्षों के हिसाब से आप मतलब किस प्रकार से उसकी स्थिति वो दर्शाएँगे। एक मिनट, बात करते हैं कार्तीय निर्देशांक की, है ना। सबसे पहले आपको ये समझना और समझना क्या है, एकदम बच्चों वाली चीज़ है ये तो कार्तीय निर्देशांक। तो ये देखिए कार्तीय निर्देशांक का वो क्या होता है, कार्तीय निर्देशांक आप एक्स वाई रूप में वो लिखते हैं। तो ये देखिए एकदम आप किसी भी बिंदु का एड्रेस है वो मान सकते हैं। जिस प्रकार आपके घर का जो एड्रेस है उसी प्रकार से ये किसी भी बिंदु का है ना, किसी भी पॉइंट, जैसे ये पॉइंट पी आपने ले लिया तो इस पॉइंट पी का एड्रेस बताता है निर्देशी अक्षों के सापेक्ष, ठीक है। निर्देशी अक्ष आप बोल सकते हैं या फिर समकोणीय अक्ष आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये समकोणीय अक्षों के सापेक्ष किसी भी बिंदु का क्या बताता है, एड्रेस बताता है। जैसे ये पी पॉइंट है, इसको अगर आपने दो तीन ये कार्तीय निर्देशांक के रूप में वो लिख लिया तो आप ये देखिए अक्ष अक्ष के ऊपर तो दो खाने वो चलेंगे, ये एक मान लिया और ये आपने दो हो मान लिया, और वाई अक्ष के सापेक्ष आपको तीन खाने वो चलना है, ठीक है। ये देखिए तीन, तो ये आपके पास है वो क्या आ जाएगा, ये एड्रेस हो गया इस बिंदु पी का। तो कार्तीय निर्देशांक एक्स वाई रूप में वो लिखे जाते हैं, ये आपको पता ही है। और इसके अलावा इसका जो अक्ष निर्देशांक है ना, जो अक्ष निर्देशांक है वो क्या बताता है, वाई अक्ष से दूरी बताता है ना। अक्ष जो निर्देशांक है वो तो वाई अक्ष से दूरी बताएगा। ये देखिए वाई अक्ष से दूरी है वो कितनी है, दो पॉइंट है। और इसी प्रकार इसका जो वाई निर्देशांक है वो क्या बताता है, अक्ष अक्ष से है वो दूरी बताता है, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एक चीज़ आपको ये ध्यान में रखनी है कि इस पॉइंट का ये जो अक्ष निर्देशांक है वो क्या कहलाता है, भुज के नाम से भी आप जानते हैं ना, कई बार प्रश्न के अंदर इसको भुज भी लिखा हुआ मिलेगा। इसी प्रकार ये जो इसका वाई निर्देशांक है वो क्या कहलाता है, इस पॉइंट पी का कोटि के नाम से भी आप जानते हैं ना, तो कोटि के नाम से भी जानते हैं। ये आपको ध्यान में वो चीज़ें रखनी है। इसके अलावा हम बात करें तो ये देखिए एक एक तो क्या होता है आपके पास कार्तीय निर्देशांक होता है। इसी प्रकार आपने कॉम्प्लेक्स के अंदर वो देखा था ध्रुवीय निर्देशांक, तो ध्रुवीय निर्देशांक वो किसके द्वारा आप रिप्रेजेंट वो करते हैं, आर थीटा के रूप में वो रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये देखिए आपके पास क्या आ जाएगा, ध्रुवीय निर्देशांक आप आर थीटा के रूप में लिखते हैं, जहाँ पे आर क्या होता है, है ना। अगर इससे ऊपर वाले डायग्राम के अंदर मैं आपको बताऊँ तो ये देखिए आर की वैल्यू है वो क्या होती है, एक मिनट, ये देखिए आर क्या बताता है, ये मूल बिंदु है ना, इससे इस पॉइंट पी की दूरी को तो कौन बताता है, आर बताता है। और ये जो अक्ष अक्ष के सापेक्ष जो एंगल है थीटा है ना, ये क्या होता है, थीटा होता है। अब ये देखिए अगर आपसे कोई पूछ ले कि कार्तीय निर्देशांक और ये ध्रुवीय निर्देशांक है इनके बीच संबंध है वो क्या होता है, तो अभी तो हमने सीखा, ये देखिए पी पॉइंट के आपने कार्तीय निर्देशांक को क्या लिए थे, एक्स और वाई लिए थे। अब ये देखिए आपके पास मैंने आपको बताया जो अक्ष निर्देशांक है ये तो क्या होता है ना, जो अक्ष निर्देशांक है वो तो क्या होता है, वाई अक्ष से दूरी होती है। तो आपके पास ये देखिए इसको और मैं मिटा देता हूँ ना, ये देखिए, ठीक है, ये देखिए हमने क्या दे दिया, पी पॉइंट ले लिया जिसका आपने कोऑर्डिनेट क्या ले लिए, एक्स और वाई ले लिए, है ना। और अब हम बात हम कर रहे हैं कार्तीय निर्देशांक और ध्रुवीय निर्देशांकों के बीच संबंध की। तो ये तो आपके पास है दूरी क्या होगी, आर होगी, है ना। मूल बिंदु से डायरेक्ट पी पॉइंट की दूरी तो क्या है आपके पास आर है, और अक्ष अक्ष के साथ जो कोण है वो क्या आपके पास थीटा है।
अभी देखिए एक्स और वाई है ना, एक्स का मतलब तो क्या है, ये एक्स जो निर्देशांक है ये तो क्या होती है, वाई अक्ष से दूरी होती है, तो ये दूरी तो आपके पास क्या है, एक्स है, ठीक है। और इस पॉइंट पी में ये जो वाई कोऑर्डिनेट है वो क्या बताता है, एक्स अक्ष से दूरी को बताता है, और ये दूरी आपके पास क्या हो जाएगी, वाई हो जाएगी, और ये क्या है, इसके ऊपर लंब है, ठीक है। तो ये देखिए आप इसको अगर कोई नाम देना चाहें तो ये ओ पॉइंट है और ये ए पॉइंट है, तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, एक ट्रायंगल बन जाएगा ओ ए बी, है ना, ओ ए पी। इसके अंदर आप पाइथागोरस वो प्रमेय लगाएंगे तो ये देखिए आपके पास वो क्या आ जाएगा, आर स्क्वायर बराबर आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस के अंदर क्या आ जाएगा, वाई स्क्वायर आ जाएगा। और ये देखिए इस प्रकार एक तो आपके पास ये रिजल्ट आ गया, और अगर आप थीटा को निकालेंगे तो ये देखिए इसके अंदर आप लगा सकते हैं, ये देखिए आपके पास कोस थीटा बराबर क्या होता है, कोस थीटा बराबर क्या होता है, लाल बटा कक्का से आप देख सकते हैं ना, कोस थीटा बराबर आपके पास वो क्या आएगा, लंब बटा कर्ण आएगा, सॉरी आधार बटा कर्ण आएगा। तो ये देखिए आधार तो यहाँ पर क्या है, एक्स है, है ना, और ये देखिए कर्ण आपके पास क्या है, आर है। तो इस प्रकार से ये रिजल्ट भी आप निकाल सकते हैं। एक्स बराबर आपके पास वो क्या आ जाएगा, आर कोस थीटा आ जाएगा। और इसी प्रकार से ये देखिए अगर आप साइन है वो लगाएंगे तो साइन थीटा बराबर आपके पास वो क्या होता है, साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण होता है। तो लंब आपके पास क्या है, वाई है, है ना, और ये देखिए कर्ण आपके पास क्या है, आर है। तो यहाँ से देखिए वाई की वैल्यू आपके पास वो क्या आ जाएगी, आर साइन थीटा आ जाएगी, ओके। और थीटा बराबर आपके पास अगर आप निकालेंगे तो थीटा बराबर आपके पास वो क्या आएगी, है ना, इक्वेशन इसको तो आपने फर्स्ट वो दे दिया, इसको आपने सेकंड वो दे दिया। तो ये देखिए दो के अंदर अगर आप एक का वो भाग देंगे तो आपके पास क्या आएगा, टेन थीटा बराबर है वो क्या आ जाएगा, वाई अपॉन एक्स हो जाएगा, है ना। और थीटा बराबर आपके पास वो क्या आ जाएगा, tan inverse y upon x है वो आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आपसे है वो थीटा की वैल्यू निकालनी है और आर की वैल्यू आपके पास ये आई जाएगी। ये देखिए आर स्क्वायर बराबर क्या हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर। तो ये सब बातें मैंने लिख रखी हैं और आपको पता भी है, पहले ये बात हमने कॉम्प्लेक्स के अंदर वो पढ़ी थी, है ना। और ये देखिए थीटा क्या होता है, कोणांक होता है, तो कोणांक को भी लेना का तरीका जो आपको है वो याद होगा, है ना। अगर आपके पास अगर फर्स्ट कोऑर्डिनेट के आपके पास निर्देशांक हैं, जैसे फर्स्ट कोऑर्डिनेट में एक्स का कोऑर्डिनेट भी क्या होता है, प्लस होता है, एक्स का चिन्ह भी और वाई का चिन्ह भी क्या होता है, प्लस होता है, ठीक है। इसी प्रकार इसके अंदर आप देखेंगे दूसरा जो आपके पास ये देखिए ये पहला चतुर्थांश है, ये दूसरा चतुर्थांश है, है ना, और ये तीसरा चतुर्थांश है और ये चौथा चतुर्थांश है, है ना। इसके अंदर एक्स और वाई दोनों क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। इसके अंदर आपको एक्स तो क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा, और वाई क्या मिलेगा, आपको पॉजिटिव मिलेगा। इसी प्रकार इसके अंदर आपको दोनों नेगेटिव में मिल जाएंगे और इसके अंदर आपका एक्स कोऑर्डिनेट तो क्या मिलेगा, पॉजिटिव मिलेगा, और वाई कोऑर्डिनेट है वो क्या मिलेगा, नेगेटिव मिलेगा। तो मैंने आपको कोणांक का मान कैसे लेते हैं, है ना। इसके अंदर तो अगर आपके पास एक्स और वाई दोनों के चिन्ह क्या प्लस हैं, तो इसके अंदर तो जो आपने थीटा निकाला वही थीटा वो आएगा कोणांक, ठीक है। और इसके अंदर वो क्या हो जाएगा, है ना, इसके अंदर आपके पास वो वैल्यू क्या आ जाएगी, पाई माइनस का थीटा आ जाएगा। और तीसरे कोऑर्डिनेट के अंदर आप देखेंगे, है ना, सॉरी तीसरे चतुर्थांश के अंदर वो देखेंगे तो यहाँ पे कोणांक का मान क्या आएगा, माइनस का पाई माइनस का थीटा, और चौथे के अंदर आपके पास वो वैल्यू क्या होती है, माइनस का थीटा होती है। ये सब बातें हम कॉम्प्लेक्स के अंदर वो पढ़ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे वापस से वो आपको पढ़नी है ताकि एक तो आपका रिवीजन हो जाएगा, है ना, और एक आपको सब कुछ वो याद आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए यही सब चीज़ें आप थ्योरी के अंदर वो यहाँ पे लिखी हुई हैं, तो इसको देख के आप बना सकते हैं। ये देखिए वापस से एक बार वो समझ लेते हैं, एक बिंदु के कार्तीय निर्देशांक, ठीक है, निर्देशी अक्षों के सापेक्ष किसी भी बिंदु की स्थिति को बताने वाला क्रमित युग्म एक्स और वाई उस बिंदु का कार्तीय निर्देशांक वो कहलाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि एक तरीके से क्या बताया, निर्देशी अक्षों या फिर समकोणी अक्षों के सापेक्ष किसी भी पॉइंट का एड्रेस है वो बताता है ना।
जैसे आपको बोल दिया दो तीन तो आप मतलब फटाक से वो बता देंगे यहाँ पे तो एक है और ये दो रहा, है ना, और ये एक खाना, ये दो खाना, ये तीन खाना, मतलब यहाँ पे पॉइंट पी आ जाएगा दो थ्री, है ना। तो इस प्रकार से मतलब किसी भी पॉइंट का ये एड्रेस है वो बताता है। इसके बाद हम बात करें तो ये देखिए आपके पास वो क्या है इसके अंदर, हाँ ये सब बातें वो मैंने आपको बता दी। इसका अक्ष जो निर्देशांक है वो तो किसको बताता है, भुज को बताता है, और वाई निर्देशांक वो किसको बताता है, कोटि को बताता है। इसके अलावा ये जो अक्ष कोऑर्डिनेट है वो तो क्या है, वाई अक्ष से दूरी को बताता है, और इसका वाई कोऑर्डिनेट है वो क्या बताता है, अक्ष अक्ष से है दूरी को बताता है, ठीक है। ये सब बातें हम वो पढ़ चुके हैं। तो इस प्रकार से आप नोट्स में बना सकते हैं, और बनाने की इच्छा हो तो बना लो, वरना ये सब आपको याद भी है, ठीक है, लेकिन फिर भी लिख लीजिए, है ना। इसके अलावा ये देखिए अक्ष निर्देशांक है बिंदु वाई की अक्ष से लंब दूरी, या फिर इसको आप भुज के नाम से भी वो जानते हैं, और वाई निर्देशांक का वो बिंदु की अक्ष अक्ष से लंब दूरी होती है, इसको आप कोटि के नाम से भी वो जानते हैं। इस अब बात करते हैं दोस्तों, ये देखिए ध्रुवीय निर्देशांक है ना, पोलर कोऑर्डिनेट। तो ये देखिए पोलर कोऑर्डिनेट को भी मैंने आपको बता दिया कि किसी भी पॉइंट पी है ना, पोलर कोऑर्डिनेट है वो आर थीटा के द्वारा तो लिखे जाते हैं, जैसे कार्तीय निर्देशांक एक्स वाई के रूप में लिखे जाते हैं, उसी प्रकार पोलर कोऑर्डिनेट है वो आर थीटा के रूप में वो निर्देशित वो किए जाते हैं, ठीक है। जहाँ पे आर तो क्या है, किसी भी पॉइंट पी की मूल बिंदु से दूरी को कौन बताता है, आर बताता है, और थीटा क्या होता है, अक्ष अक्ष से जितने डिग्री का कोण बने वो क्या होता है, थीटा होता है, ठीक है। और ये देखिए आपको थीटा क्या होता है, वैसे कोणांक के नाम से भी आप जानते हैं, और कोणांक की वैल्यू आप सबको पता है कि पहले जो पहला आपका चतुर्थांश है उसके अंदर तो जितनी डिग्री का कोण आया आपका वही है वो थीटा हो जाएगा। अगर आपके पास सेकंड कोऑर्डिनेट के अंदर कोई वैल्यू है तो उसके अंदर थीटा आपके पास वो क्या आएगा, पाई माइनस का थीटा आपको करना पड़ेगा। इसी प्रकार अगर आपके पास थर्ड चतुर्थांश है तो उसके अंदर आपके पास थीटा का मान क्या आएगा, माइनस का पाई माइनस का थीटा, और चौथे चतुर्थांश के अंदर आपके पास थीटा क्या हो जाएगा, माइनस का थीटा वो हो जाएगा, है ना। ये हमने बात वो कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर भी आपको बताई थी और वापस से शायद आपको याद है वो आ गया होगा। अब ये देखिए आर बराबर क्या होता है, बिंदु पी की मूल बिंदु से दूरी, और कोणांक थीटा क्या होता है, अक्ष अक्ष की धनात्मक दिशा से बनाया हुआ कोण। इसके अलावा ये देखिए दोनों के बीच जो संबंध होते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया ना। ये देखिए यहाँ पे ये क्या बन रहा है, कोई ट्रायंगल ही तो बन रहा है। ये देखिए इसका ये क्या है, ट्रायंगल है। अगर इसके पी बिंदु के कोऑर्डिनेट अगर आप एक्स और वाई लेते हैं तो आपके पास ये देखिए अक्ष है वो तो क्या बताता है, वाई अक्ष से दूरी को, तो ये तो क्या हो जाएगा, अक्ष हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ये देखिए आपके पास ये 90 डिग्री का कोण है तो इसके अंदर आप कोस थीटा वो ले लेंगे इस ट्रायंगल के अंदर ओ, और यहाँ पे ए पॉइंट आपने ले लिया, ठीक है, ओ ए पी के अंदर। फिर आप एक बार वो क्या ले लेंगे, साइन थीटा वो ले लेंगे, तो कोस थीटा तो क्या हो जाएगा, आधार बटा कर्ण, और साइन थीटा आपके पास वो क्या आ जाएगा, लंब बटा कर्ण हो आ जाएगा। और आपके पास ये देखिए एक्स बराबर आर कोस थीटा, वाई बराबर आर साइन थीटा। अब दोनों को आप है ना वर्क करके जोड़ देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, क्योंकि sine square theta plus cos square theta तो क्या होता है, वन होता है, ठीक है। अब ये देखिए छोटे छोटे बच्चों वाली चीज़ हैं, ये तो आप सबको पता भी है और हम दो तीन बार ये पढ़ भी चुके हैं, ठीक है। इनको अब ज़्यादा टाइम वेस्ट करने से मेरे हिसाब से कोई फायदा वो नहीं होगा। इसके बाद ये देखिए आप इन दोनों के अंदर वो भाग देंगे, है ना, समीकरण दो के अंदर एक का आप भाग देंगे तो आपके पास ये देखिए साइन थीटा बटे कोस थीटा मतलब टेन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, वाई अपॉन एक्स आ जाएगा, और थीटा बराबर आपके पास वो tan inverse y upon x है वो मान है वो आ जाएगा। और ये देखिए थीटा का जो भी मान आए वो आपको फिर चतुर्थांश के हिसाब से कोणांक की वैल्यू वो लेनी है। अगर आपके पास पहले के अंदर है तो थीटा जो भी आया वो आपके पास आंसर आ जाएगा, है ना। अगर आपके पास सेकंड चतुर्थांश है तो आपको पाई माइनस का थीटा वो करना पड़ेगा, ठीक है।
और अगर तीसरे चतुर्थांश के अंदर आपके पास कोण आया है तो उसको आप क्या करेंगे, माइनस का पाई माइनस का थीटा, और चौथे के अंदर आपको माइनस का थीटा वो लेना पड़ेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है और ये हमने बातों की थी पहले भी, ओके, याद आ गया होगा अब तो आपको। अभी देखिए पहला एग्जाम्पल, ठीक है, एक एग्जाम्पल हम कर लेते हैं साथ में। ये देखिए माइनस का वन माइनस का अंडरूट थ्री, इसका आपसे ध्रुवीय निर्देशांक का वो पूछा है। तो सबसे पहले ये तो क्या है आपके पास एक्स कोऑर्डिनेट और ये क्या है वाई कोऑर्डिनेट। तो आर बराबर क्या होता है, अभी तो हमने बात की है ना, आर बराबर आपके पास वो क्या आता है अंडरूट के अंदर एक्स स्क्वायर और प्लस के अंदर क्या आएगा वाई स्क्वायर। तो ये देखिए आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी एक्स स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर एक, और ये देखिए वाई स्क्वायर मतलब माइनस अंडरूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आपके पास तीन आएगा, और ये देखिए अंडरूट फोर मतलब आर की वैल्यू तो आपके पास क्या आ जाएगी दो है वो आ जाएगी। इसके बाद आपके पास थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो ये देखिए टेन इनवर्स है ना, टेन इनवर्स और वाई अपॉन एक्स आप करेंगे तो ये देखिए आपके पास वैल्यू क्या आएगी अंडरूट थ्री बाई वन। अब ये देखिए टेन के अंदर अंडरूट थ्री है वो वैल्यू किसकी होती है, अब अंडरूट थ्री की वैल्यू क्या होती है, ज़्यादा होती है ना। ये देखिए आपके पास है कन्फ्यूजन किसमें होता है कि अंडरूट थ्री और वन बाई अंडरूट थ्री है ना, इनके अंदर आपके कन्फ्यूजन होता होगा। तो ये देखिए आपके पास अंडरूट थ्री है मतलब वैल्यू क्या आएगी, ज़्यादा आएगी, तो ज़्यादा वैल्यू किसकी होती है, है ना, ज़्यादा वैल्यू मतलब साठ डिग्री। तो ये देखिए किसका मान है, टेन साठ का मान हो गया। टेन साठ को आप क्या लिखेंगे, रेडियन के अंदर पाई बाई थ्री है वो लिख देंगे, तो आपके पास थीटा बराबर क्या आ गया, पाई बाई थ्री है वो आ गया। और ये देखिए कौन से चतुर्थांश के चिन्ह है, ये देखिए दोनों माइनस है ना, ये देखिए एक्स का कोऑर्डिनेट भी माइनस है और वाई का कोऑर्डिनेट भी माइनस है, मतलब कौन सा चतुर्थांश हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा। तो आपके पास कोणांक की वैल्यू क्या आएगी, माइनस का पाई माइनस का थीटा, मतलब आपके पास ये क्या आएगा कोणांक बराबर वो आपके पास वैल्यू क्या आएगी माइनस और पाई माइनस थीटा, थीटा की वैल्यू आपके पास क्या है पाई बाई थ्री। तो तीन आप एलसीएम लेंगे तो ये देखिए थ्री पाई माइनस का पाई मतलब टू पाई बाई थ्री और माइनस का वो निशान आएगा। तो आपके पास जो कोणांक है वो क्या आ जाएगा माइनस का टू पाई बाई थ्री, मतलब ध्रुवीय निर्देशांक का वो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, ये देखिए आर थीटा के रूप में आप लिखते हैं ध्रुवीय निर्देशांक को, तो आर की वैल्यू तो आपके पास क्या आ गई दो आ गई, और थीटा की वैल्यू आपके पास है वो क्या आ जाएगी माइनस का टू पाई बाई थ्री है वो आ जाएगी। ओके, ये आपके पास क्या आ गया आंसर आ गया। अब ये देखिए इंपॉर्टेंट है और छोटी छोटी चीज़ है, ये तो आप सबको पता ही है। बात करते हैं दो बिंदुओं के मध्य की दूरी है ना, छोटे छोटे बच्चों वाले टॉपिक हैं, डिस्टेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। अगर आपके पास से दो पॉइंट दे रखे हैं जिसके आपको निर्देशांक पता है तो दोनों के मध्य की दूरी आपके पास क्या आ जाएगी, पी क्यू बराबर under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। ये देखिए आया कैसे वो भी थोड़ा आप समझ लीजिए। तो ये देखिए आपके पास क्या है पॉइंट पी है, ठीक है। अब इससे पॉइंट पी की वाई अक्ष से दूरी है वो क्या होगी, वाई अक्ष से दूरी मतलब ये दूरी है ना, ये तो क्या बताता है इसका अक्ष कोऑर्डिनेट वो बताता है, तो ये दूरी तो आपके पास क्या आ जाएगी एक्स वन आ जाएगी। और इसकी अक्ष अक्ष से दूरी है वो कौन बताता है, इसका वाई कोऑर्डिनेट बताता है। तो ये देखिए इसकी अक्ष अक्ष से दूरी वो क्या हो जाएगी वाई वन हो जाएगी, और यहाँ पे ये देखिए आपके पास दूरी क्या हो जाएगी एक्स वन वो हो जाएगी, ठीक है। इसी प्रकार ये देखिए आप एक क्यू पॉइंट से ये देखिए आप एक्स अक्ष की दूरी है वो क्या हो जाएगी इस पी क्यू पॉइंट की, तो ये दूरी आपके पास क्या आ जाएगी वाई टू आ जाएगी, और ये देखिए इसकी वाई अक्ष से दूरी है वो क्या आ जाएगी एक्स टू है वो आ जाएगी, है ना।
अब ये देखिए पी पॉइंट से आप क्या कर रहे हैं, इससे रेखा के ऊपर लंब वो डाल रहे हैं और मान लेना ये पॉइंट आपने क्या दे दिया, इसको नाम है वो आर है वो दे दिया। अभी देखिए पी से लेकर आर है ना, ये लंबाई आपके पास वो क्या आएगी, एक्स टू माइनस का एक्स वन हो जाएगी, है ना। पी से लेकर आर तक की लंबाई आपके पास वो क्या आएगी, एक्स टू माइनस का एक्स वन। और इसी प्रकार ये देखिए आर से लेकर क्यू तक ये लंबाई आपके पास वो क्या आ जाएगी, वाई टू माइनस का वाई वन। और ये देखिए आपके पास एक त्रिभुज वो बन रहा है ना, समकोण त्रिभुज वो बन रहा है पी आर और क्यू, है ना। ये आपके पास क्या एक समकोण त्रिभुज है, तो इसके अंदर आप पाइथागोरस प्रमेय वो लगा सकते हैं। तो ये देखिए आपके पास वो क्या आएगा, पी क्यू का स्क्वायर मतलब कर्ण का स्क्वायर वो किसके बराबर आ जाएगा, आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। तो ये देखिए आपके पास आधार तो क्या है, एक्स टू माइनस का एक्स वन, तो x two minus x one का स्क्वायर और प्लस लंब कितना है इसका, y two minus y one. तो ये देखिए y two minus y one का स्क्वायर आ जाएगा और पी क्यू बराबर आपके पास क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। अभी देखिए आप सबको पता है, लेकिन ये देखिए इजी टॉपिक है तो इजी भी आपको पढ़ना पड़ेगा और जब हार्ड आएगा तो उसको भी हम वो समझेंगे, ठीक है। इजी है तो थोड़ा जल्दी जल्दी वो कर लेंगे और हार्ड आएगा तो उसको तीन चार मतलब थोड़ा टाइम वो लगा के कर लेंगे और दो तीन बार और रिवीजन भी साथ साथ वो कर लेंगे, ओके। अभी देखिए आपके पास कुछ एग्जाम्पल है, तो पहला एग्जाम्पल आपको दे रखा है पी और क्यू इन दोनों बिंदुओं के मध्य की दूरी आपसे पूछी गई, तो आराम से बच्चों वाला क्वेश्चन ये देखिए पी क्यू बराबर आपके पास हो क्या आ जाएगा अंडरूट के अंदर माइनस का थ्री माइनस का टू, है ना। इसके अंदर ये कोई जरूरी नहीं है, इसको आप एक्स टू लो, इसको आप एक्स वन लो, है ना, कोई जरूरी नहीं है क्योंकि आप स्क्वायर कर रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लस और माइनस का वो अंतर आएगा, है ना। माइनस आएगा तो इसका आप स्क्वायर करेंगे तो प्लस के अंदर वो वैल्यू हो जाएगी, है ना। तो आप चाहे इसको एक्स वन ले लो, चाहे एक्स टू ले लो, या फिर इसको एक्स वन एक्स टू, कुछ भी आपकी जो इच्छा हो उस प्रकार से आप कर सकते हैं, है ना। तो देखिए आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस का थ्री माइनस का टू मतलब माइनस फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा पच्चीस, और दो माइनस माइनस प्लस, है ना। लेकिन आप ये मत कर देना, है ना, इसको तो आप क्या ले लो एक्स वन ले लो और इसको आप क्या ले लो वाई वन ले लो, है ना। जहाँ पे आपने एक्स वन लिया उसी को आपको वाई वन वो लेना पड़ेगा। तो ये देखिए आप माइनस थ्री माइनस टू करने हैं तो फिर दो माइनस माइनस एक मतलब दो प्लस एक हो जाएगा, तीन का स्क्वायर आपके पास क्या हो जाएगा नौ हो जाएगा, और पच्चीस और नौ मतलब अंडरूट थर्टी फोर आपके पास क्या आ जाएगा, इन दोनों बिंदुओं के मध्य की दूरी है वो आ जाएगी। अभी देखिए दूसरा प्रश्न ये आपकी एग्जाम में 2011 के एग्जाम में वो पूछा गया है, ठीक है। सेकंड ग्रेड 2011 में ये क्वेश्चन वो आया था और बाकायदा आपकी बुक का ये फर्स्ट एग्जाम्पल का सेकंड क्वेश्चन ही दे रखा है, ठीक है। तो देखिए इन दोनों बिंदुओं के मध्य की दूरी आपसे पूछी है तो वही फॉर्मूला आपके पास पी क्यू बराबर क्या हो जाएगा, अंडरूट के अंदर एक्स टू माइनस का एक्स वन। तो ये देखिए आपके पास वो क्या आएगा, ए कोस बीटा माइनस के अंदर क्या आ जाएगा, ए कोस अल्फा का स्क्वायर, ठीक है। और ये देखिए प्लस का निशान और ए साइन बीटा माइनस क्या हो जाएगा, ए साइन अल्फा का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर आप क्या करेंगे, अंडरूट के अंदर तो है ही है ना, ये देखिए ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का क्या होता है टू ए बी। तो ये देखिए आपके पास यहाँ पर भी ए है, इसके अंदर भी ए है, इसके अंदर भी ए है, इसके अंदर भी है। तो ये देखिए सबसे पहले इसको आप छोड़ दीजिए, है ना, ए स्क्वायर आप करेंगे ना, ए का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर कॉमन आपने ले लिया तो क्या आएगा कोस स्क्वायर बीटा, और इसके अंदर भी आप ए स्क्वायर करेंगे तो ये देखिए साथ में क्या आएगा ए स्क्वायर साइन स्क्वायर बीटा। तो ए स्क्वायर तो आपने कॉमन ले लिया तो आपके पास क्या बनेगा साइन स्क्वायर बीटा प्लस के अंदर कोस स्क्वायर बीटा, जिसकी वैल्यू क्या होती है वन होती है, ठीक है। इसी प्रकार ये देखिए यहाँ पर आपने ए है वो कॉमन ले लिया ए स्क्वायर, तो आपके पास क्या आएगा कोस स्क्वायर अल्फा, और यहाँ पर आपके पास क्या आ जाएगा प्लस का साइन स्क्वायर अल्फा, तो इसकी वैल्यू भी क्या हो गई वन हो गई, ठीक है।
फिर ये देखिए माइनस का टू ए बी, तो ये देखिए ए तो यहाँ पर है और ए यहाँ पर है, तो आपने ए स्क्वायर वो कॉमन ले लिया, माइनस का टू ए स्क्वायर वो दोनों स्टेप से आप कॉमन लेंगे तो यहाँ पर तो आपके पास वो क्या बन जाएगा, कोस अल्फा कोस बीटा, ठीक है। और ये देखिए यहाँ से आपके पास है वो क्या बच जाएगा, प्लस का क्या आ जाएगा, साइन अल्फा साइन बीटा, वो आपके पास है वो आ जाएगा, ठीक है। अब आगे आप ये देखिए ए स्क्वायर यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो आपने ए स्क्वायर वो कॉमन ले लिया सभी से और बाहर वो निकाल दिया अंडरूट से, तो बाहर क्या आ जाएगा, ए हो आ जाएगा। और ये देखिए अंडरूट के अंदर आपके पास वो वैल्यू क्या बचेगी, वन तो ये रहा और वन ये रहा, मतलब टू और माइनस के अंदर टू ए स्क्वायर है ना, सॉरी ए स्क्वायर तो आपने कॉमन वो ले लिया है ना, ए नहीं बचेगा। अब ये देखिए ये फॉर्मूला किसका है ना, त्रिकोणमिति का, कोस ए कोस बी प्लस का निशान है साइन ए साइन बी। अब यहाँ पर कोस का क्या होता है, उल्टा सिस्टम होता है, यहाँ पे प्लस का निशान है तो ये फॉर्मूला किसका होगा, कोस ए माइनस बी का होगा। तो ये देखिए आपके पास वो क्या आ जाएगा, कोस अल्फा माइनस का बीटा आ जाएगा। और ये देखिए यहाँ से अगर आप दो है वो कॉमन लेंगे तो ये देखिए ए तो है ही, अंडरूट के अंदर दो आपने कॉमन ले लिया, तो वन माइनस का cos alpha plus alpha minus का बीटा आ गया, और वन माइनस कोस थीटा क्या होता है, two sine square theta by two. तो ये देखिए आपके पास वैल्यू क्या आएगी, ए अंडरूट के अंदर दो तो है ही और वन माइनस का कोस थीटा आपके पास फॉर्मूला होता है two sine square theta by two, ठीक है। तो two square two sine square यहाँ पे देखिए अल्फा माइनस का बीटा बाई क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। और ये देखिए दो और दो चार है ना, चार का वर्गमूल कितना होता है, दो होता है, तो दो बाहर आ जाएगा, ए पहले से है, और ये देखिए स्क्वायर से अंडरूट हो कैंसिल आउट, तो आपके पास ये देखिए ये आंसर आपके पास है वो आ जाएगा two A sine alpha minus beta by two, यही आपके पास था ऑप्शन, ठीक है। ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही आपका हो जाएगा। तो ये 2011 के क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में। अभी देखिए तीसरा क्वेश्चन है, यहाँ पर भी आपको दोनों बिंदुओं के मध्य की दूरी पूछी गई है, तो ये आपके लिए होमवर्क आप मान सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार आपको एक्स टू माइनस का X one, Y two minus Y one का स्क्वायर आपको करना है और आपके पास दूरी वो आ जाएगी, ठीक है। ये आपका लेना हो सकता है 2022 में ये क्वेश्चन वो पूछ लिया जाए, ठीक है। ऐसा प्रश्न वो आता है एक तो दूरी निकालने वाला, तो ये प्रश्न वो अच्छा है। अब ये देखिए आगे आप एग्जाम्पल देखेंगे तो आपके पास क्या है, यदि दो बिंदुओं पी तथा क्यू के मध्य की दूरी आपको दे दी अंडरूट अट्ठावन हो तो अक्ष का मान आपसे पूछा है, ठीक है। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो वही फॉर्मूला आपके पास पी क्यू बराबर आपके पास वो फॉर्मूला क्या होता है, पी क्यू बराबर अंडरूट एक्स टू माइनस का एक्स वन। तो ये देखिए आपके पास वैल्यू क्या आएगी, माइनस का एक्स और प्लस का क्या हो जाएगा थ्री, इसका स्क्वायर, ठीक है। और फिर ये देखिए प्लस का निशान और यहाँ पर माइनस का टू और माइनस का फाइव का स्क्वायर। अब ये देखिए दोनों तरफ आप स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, पी क्यू का स्क्वायर मतलब अंडरूट अट्ठावन का स्क्वायर मतलब क्या आ जाएगा, फिफ्टी एट आ जाएगा। और इस साइड आपके पास क्या आएगा, ये देखिए साथ साथ में हम स्क्वायर को भी ओपन वो कर लेते हैं, तो एक्स स्क्वायर प्लस के अंदर नाइन, ठीक है, और माइनस के अंदर क्या आ जाएगा सिक्स एक्स आ जाएगा। और इधर ये देखिए माइनस का पाँच और माइनस का दो मतलब माइनस का सात, इसका आप वर्ग वो करेंगे तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी फोर्टी नाइन है वो आ जाएगा, ठीक है। अभी देखिए फोर्टी नाइन यहाँ पर है और नौ यहाँ पर है, तो इनका योग कितना होता है अट्ठावन, तो अट्ठावन से अट्ठावन वो काट दिया आपने, तो एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स बराबर आपके पास क्या आ गया, जीरो आ गया। एक्स आपने कॉमन ले लिया तो ये देखिए एक्स माइनस का छः बराबर क्या हो गया, जीरो हो गया। या तो आपके पास क्या हो सकता है, एक्स बराबर जीरो हो सकता है, या फिर आपके पास क्या हो सकता है, एक्स बराबर छः हो सकता है। तो जो भी आपके पास ऑप्शन दे रखा है वो ऑप्शन आपके पास क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए दूरी वाले फॉर्मूले के अनुप्रयोग आप नीचे ये देखिए लिखे हुए हैं, यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन वो बहुत सारे आपसे पूछे जाएँगे एग्जाम में, है ना। कोई भी तीन मतलब त्रिभुज के शीर्ष वो दे देगा और पूछेगा कि ये त्रिभुज वो कौन सा बनेगा, समबाहु बनेगा, समद्विबाहु बनेगा, विषमबाहु बनेगा या समकोण त्रिभुज वो बनेगा, ठीक है। ऐसे प्रश्न एग्जाम में आपको एक प्रश्न तो डेफिनेटली देखने को ही मिलेगा, हो सकते हैं दो भी आ जाए, है ना। डेढ़ सौ में से दो प्रश्न भी ऐसे पूछे जा सकते हैं, लेकिन एक तो डेफिनेटली आएगा ही आएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखने हैं। ये देखिए दूरी वाले फॉर्मूले से आप कर सकते हैं, वेक्टर के अंदर मैंने आपको बताया था वेक्टर वाले फॉर्मूले से भी आप कर सकते हैं और दूरी वाले फॉर्मूले से भी आप वो कर सकते हैं, ओके। तो ये देखिए आपके पास क्या है, माना त्रिभुज के शीर्ष आपको दे रखे हैं ए बी और सी। तो सर्वप्रथम आपको दूरी है वो निकालनी है, ठीक है। ए बी की दूरी निकाल लो, बी सी की दूरी निकाल लो और सी ए की दूरी वो निकाल लो। फिर समबाहु त्रिभुज क्या होता है, सभी भुजाएँ इसकी बराबर होती हैं, है ना। ये देखिए आपके पास क्या है, मान लीजिए ये आपके पास क्या है, त्रिभुज है, ठीक है। ये आपके पास ए शीर्ष है, ये आपके पास बी है और ये आपके पास क्या है, सी है। आपको सबसे पहले क्या निकालनी है, ए बी की दूरी निकालनी है, है ना, बी सी की दूरी वो निकालनी है और सी ए की दूरी है वो निकालनी है। अगर ये तीनों दूरियाँ समान हो जाएँगी तो आपके पास कौन सा त्रिभुज आएगा, समबाहु त्रिभुज आ जाएगा। अगर आपके पास दो दूरियाँ वो समान है तो आपके पास कौन सा त्रिभुज आ जाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज आ जाएगा, ठीक है। अगर तीनों दूरियाँ ही अलग अलग हैं तो आपके पास विषमबाहु त्रिभुज वो बन जाएगा। अगर आपके पास समकोण त्रिभुज है, मतलब अगर आपके पास बड़ी जो दूरी है, मान लीजिए ए बी का स्क्वायर हो, है ना, ये मान लेना है ना, ए बी का स्क्वायर बराबर क्या आ जाए आपके पास, बी सी का स्क्वायर प्लस सी ए का स्क्वायर आ जाए, तो आपके पास कौन सा त्रिभुज वो बन जाएगा, समकोण त्रिभुज वो बन जाएगा। अगर आपके पास ये हो जाए, है ना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सरेख बिंदु है ना, ऐसा भी क्वेश्चन वो पूछा जाता है, कोई भी आपको तीन बिंदु दे देगा और ये पूछेगा कि सरेख है या नहीं है, है ना। या फिर मैंने आपको जैसे वेक्टर के अंदर भी करवाया था कि कोई भी जैसे एक कोऑर्डिनेट आपको लेमड़ा वो दे दिया और आपको ये बोल देगा कि दिए गए तीनों बिंदु क्या सरेख है, तो लेमड़ा की वैल्यू पूछी जाएगी आपसे। तो अगर ऐसे ही प्रश्न आए तो ये देखिए आपके पास सरेखीयता का जो प्रतिबंध है वो क्या है, आपके पास जो बड़ी दूरी है ना, मतलब ये देखिए एक ही पॉइंट के ऊपर एक मिनट में चित्र के माध्यम से अगर आपको बताऊँ तो ये देखिए आपके पास ये क्या स्ट्रेट लाइन है, सरेख हो गई है ना, ये आपके पास ए पॉइंट है, ये आपके पास क्या है, बी पॉइंट है, है ना, ये आपके पास बी पॉइंट है और ये आपके पास क्या हो जाएगा, सी पॉइंट हो जाएगा। तो ये देखिए अगर आपके पास ऐसी सिचुएशन आ जाए, ए सी बराबर आपके पास क्या हो जाए, A B plus B C हो जाए, है ना। यहाँ पर तो ये देखिए आपके पास क्या था, स्क्वायर था ना, वर्ग था, और यहाँ पर आपके पास वर्ग वो नहीं है ना, बड़ी दूरी मतलब ए सी है ना, और ये किसके बराबर मिलेगा आपको, जो अन्य दो छोटी दूरियाँ उनके योग के बराबर अगर आ जाए तो फिर ये बिंदु क्या होंगे, सरेखीय बिंदु होंगे। इंपॉर्टेंट है, है ना, इंपॉर्टेंट आप लगा लेना, ये आपको ध्यान में रखना है। तो ये देखिए समरी टाइप मैंने आपको लिख दिया और ये आपको ध्यान में वो रखना है, और वैसे भी आपको पता ही है ये तो, है ना, नॉर्मल सी बातें हैं, और टेंथ वाले सिलेबस के अंदर आपको वापस से वो पढ़ना है। अब ये देखिए अगला प्रश्न आपके पास वो क्या है, इसके ऊपर एग्जाम्पल है ना, क्वेश्चन नंबर फोर। ये आपने पॉइंट ए मान लिया, ये आपने बी पॉइंट मान लिया, ये आपने सी पॉइंट वो मान लिया, और आपसे पूछ लिया कि किस प्रकार का त्रिभुज है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले ए बी दूरी वो निकालेंगे, है ना, बी सी दूरी वो निकालेंगे और सी ए दूरी वो निकालेंगे। तो ये देखिए ए बी दूरी आपके पास वो क्या आ जाएगी, अंडरूट के अंदर ए बी का मान मतलब छः माइनस तीन, तीन का वर्ग आपके पास वो क्या आएगा नौ, ठीक है, और चार माइनस जीरो मतलब चार का वर्ग कितना हो जाएगा सोलह। तो ये देखिए अंडरूट पच्चीस और जिसका मान कितना होता है पाँच होता है। इसी प्रकार ये देखिए आप बी सी की वैल्यू निकालेंगे तो ये देखिए बी सी का मान आपके पास माइनस का एक माइनस का छः, तो माइनस सात का वर्ग आपके पास कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, और ये देखिए तीन माइनस का चार मतलब माइनस एक का वर्ग वो कितना हो जाएगा, प्लस का एक हो जाएगा। तो ये देखिए अंडरूट फिफ्टी है ना। और इसके बाद ये देखिए सी ए आप निकालेंगे तो माइनस का एक और माइनस का तीन मतलब माइनस का चार का वर्ग, माइनस चार का वर्ग वो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। और तीन माइनस जीरो तो तीन का वर्ग वो कितना होता है, नौ होता है। तो यहाँ पर भी आपके पास वो मान कितना आ जाएगा, फाइव वो आ जाएगा। अभी देखिए एक तो क्या है ना, ये देखिए दोनों दूरियाँ समान है, मतलब आपके पास कौन सा त्रिभुज वो बनेगा, एक तो बन जाएगा आपके पास समद्विबाहु त्रिभुज बन जाएगा, है ना, समद्विबाहु त्रिभुज वो बन जाएगा। लेकिन साथ साथ में आप ये भी तो देखिए, है ना, अंडरूट पचास इसका वर्ग आप करेंगे तो ये देखिए इन दोनों का वर्ग वो इसके फाइव का वर्ग और ये देखिए फाइव का वर्ग, दोनों वैल्यू क्या आ रही है, समान आ रही है, मतलब ये समकोण त्रिभुज की कंडीशन को भी फॉलो कर रहा है। तो आपके पास इस प्रकार की अगर कंडीशन बने तो आपको एक ऑप्शन ये भी मिलेगा समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, ठीक है। तो वो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये नॉर्मल बच्चों वाले क्वेश्चन है, आराम से आप कर लेंगे। फिर हम बात करते हैं देखिए एग्जाम्पल नंबर फाइव, ये प्रश्न भी एग्जाम में वो पूछा गया है। यहाँ पे आपको बिंदु ए ए माइनस का ए ए है ना, माइनस का अंडरूट थ्री ए और प्लस का अंडरूट थ्री ए किस प्रकार के त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो सेम टू सेम वही बात, ये देखिए ये भी ऊपर वाले प्रश्न जैसा है, यहाँ पर भी आपको तीन बिंदु दे रखे हैं और ये पूछा है कि कौन से त्रिभुज के वो शीर्ष हैं। तो ये आपने ए पॉइंट मान लिया है ना, ये आपने बी पॉइंट मान लिया और ये आपने सी पॉइंट मान लिया। और बिल्कुल इसी प्रकार से ये प्रश्न आप कर लेंगे। ये देखिए ए बी का मान आप निकालेंगे, फिर आप बी सी का मान वो निकालेंगे और फिर आप सी ए का मान वो निकालेंगे, ठीक है। और आपको ये तीनों दूरियाँ क्या मिलेंगी, समान मिलेंगी और ये समबाहु त्रिभुज के शीर्ष होंगे, ठीक है। आप खुद वो कर लेना, ठीक है। ये देखिए बिल्कुल सेम है प्रश्न, ओके। और ये देखिए इसके अंदर शायद यहाँ पे क्या आएगा, माइनस का ए आएगा, ठीक है। ये माइनस का ए आप कर लेना और ये समबाहु त्रिभुज के वो शीर्ष होंगे, ये प्रश्न आप खुद को करना है, ओके। अभी देखिए एग्जाम्पल नंबर सिक्स, ये भी आपकी एग्जाम में वो पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न आप इसको मान लेना। यदि बिंदुओं ए और बी है ना को मिलाने वाला रेखाखंड मूल बिंदु पर थीटा कोण अंतरित करे तो ये सिद्ध करने वाला प्रश्न है, ठीक है। कोस थीटा बराबर आपके पास ये है वो आएगा। अभी देखिए आपके पास ए और बी दो पॉइंट है ना, ये देखिए सबसे पहले हमने ए पॉइंट लिया और ये आपने क्या ले लिया, बी पॉइंट है वो ले लिया, है ना। इसको मिलाने वाला रेखाखंड मूल बिंदु पर क्या कर रहा है, थीटा कोण अंतरित कर रहा है। तो ये देखिए हमने क्या ले लिया, ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है वो ले लिए, ठीक है। अभी देखिए हम क्या कर रहे हैं, मूल बिंदु के ऊपर इसको मिला रहे हैं दोनों पॉइंट को। ये आपने ए पॉइंट मिला दिया और इसी प्रकार ये आपने बी पॉइंट है वो मिला दिया। फिर इसके बाद ये देखिए क्या बोल रहा है, रेखाखंड मूल बिंदु पर थीटा कोण अंतरित कर रहे हैं। तो ये देखिए आपके पास मूल बिंदु पर ये कितना डिग्री का कोण आ गया, थीटा कोण है वो आ गया। अब आपसे ये कहा गया है, ये देखिए ए पॉइंट के कोऑर्डिनेट तो आपके पास क्या है, ए और साथ में बी, ठीक है। और ये देखिए बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट आपके पास है सी और डी, ठीक है। और आपसे ये बोला गया है कि आपको ये कोस थीटा की वैल्यू चाहिए। तो देखिए हमने एक प्रॉपर्टी वो देखी थी ना, कोज्या सूत्र है ना, ट्रायंगल के अंदर जब त्रिभुज की भुजाओं और कोणों के मध्य संबंध त्रिकोणमिति के अंदर लास्ट वाली एक्सरसाइज थी छः और सात, ठीक है। उसके अंदर मैंने आपको एक फॉर्मूला वो सिखाया था। कौन सा फॉर्मूला, ये देखिए आपके पास ये अगर कोई ट्रायंगल है, ठीक है, ये आपके पास ए शीर्ष है, ये आपके पास बी है, ये आपके पास सी है, तो इसके सामने की भुजा की लंबाई क्या हो जाएगी, ए हो जाएगी, और इसके सामने की भुजा की लंबाई आपके पास बी हो, और इसके सामने की भुजा की लंबाई आपके पास अगर सी है, तो ये देखिए आपके पास वो फॉर्मूला क्या बनता है ना, कोस थीटा का फॉर्मूला वो क्या बनता है आपके पास, अगर मैं कोस ए का फॉर्मूला आपसे पूछूँ, है ना, कोस ए का फॉर्मूला वो पूछूँ तो मैंने आपको याद करने की ट्रिक भी बताई थी कि आप कोस ए का निकाल रहे हैं तो जो भी इसके सामने की जो भी भुजा है वो क्या आएगी, माइनस के अंदर वो आएगी, और बाकी जो भी दो भुजा बची वो क्या लिख देंगे आप, पहले वो लिख देंगे। तो आपके पास इसका फॉर्मूला क्या आएगा, बी स्क्वायर और प्लस के अंदर क्या आएगा, सी स्क्वायर और माइनस का क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर वो हो जाएगा। और नीचे आप भाग किसका देंगे, टू बी सी का, है ना, टू बी सी का आप क्या देंगे, भाग देंगे। तो बिल्कुल यही फॉर्मूला हम इसके अंदर वो काम में लेंगे। तो आपके पास ये देखिए ये थीटा है ना, तो ये देखिए कोस थीटा बराबर आपके पास है ये फॉर्मूला वो क्या बनेगा, इसके सामने वाली भुजा, इसके सामने वाली भुजा आपके पास ये देखिए इसको हम नाम वो दे देते हैं ओ, ठीक है। इसके सामने वाली भुजा आपके पास क्या है, ए बी, ठीक है। इसकी लंबाई तो आप ए बी ओ निकाल सकते हैं, और इसकी लंबाई आपके पास क्या आ जाएगी, ओ बी दूरी, है ना, और इसकी लंबाई आपके पास क्या आ जाएगी, ओ ए आ जाएगी। ये हम बाद में वो निकालेंगे ना, सबसे पहले हम फॉर्मूला यूज करते हैं कोज्या सूत्र। तो कोस थीटा बराबर आपके पास वो क्या आएगा, ओ ए का स्क्वायर, ठीक है, और प्लस के अंदर क्या आएगा, ओ बी का स्क्वायर, और माइनस के अंदर क्या आएगा, ए बी का स्क्वायर, और नीचे आपके पास वो क्या बचेगा, टू ओ ए, और ये देखिए इंटू के अंदर वो क्या आएगा, ओ बी है वो आएगा। अब ये देखिए आपने कोज्या सूत्र वो लगा दिया। अब आपको ओ ए का मान चाहिए, ओ बी का मान चाहिए और ए बी का मान वो चाहिए। तो इन तीनों बिंदुओं के मध्य भी आपको निकालनी है, ठीक है। ये देखिए ओ मतलब ये मूल बिंदु है, इसके कोऑर्डिनेट आपके पास क्या है, जीरो जीरो है। तो आपके पास ओ ए दूरी तो कितनी आ जाएगी, है ना, अंडरूट के अंदर ए स्क्वायर और प्लस के अंदर क्या आएगा, बी स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार आपके पास ओ बी दूरी वो क्या आ जाएगी, अंडरूट के अंदर क्या आ जाएगा, सी स्क्वायर और प्लस के अंदर क्या आ जाएगा, डी स्क्वायर वो आ जाएगा। फिर आपके पास ए बी दूरी है वो क्या आ जाएगी, ये देखिए ए बी दूरी आपके पास क्या आएगी, एक्स टू माइनस का एक्स वन। तो ये देखिए आपके पास वो क्या आएगा, सी माइनस का ए, है ना, सी माइनस ए का स्क्वायर और प्लस के अंदर वो क्या आ जाएगा आपके पास, डी माइनस बी का स्क्वायर वो आ जाएगा। अब ये देखिए ये सब वैल्यू हम इसके अंदर वो लिखते हैं और आपके पास क्या मिल जाएगा, आंसर वो आ जाएगा। तो कोस थीटा बराबर आपके पास क्या आएगा, कोस थीटा बराबर ये देखिए ओ ए का स्क्वायर मतलब आपके पास क्या आएगा, ए स्क्वायर प्लस के अंदर क्या आएगा, बी स्क्वायर, ठीक है। फिर ये देखिए आपके पास क्या है, ओ बी का स्क्वायर, तो ये देखिए यहाँ पर आप इसका स्क्वायर करेंगे तो सी स्क्वायर प्लस के अंदर डी स्क्वायर माइनस के अंदर आपके पास क्या है, ए बी का स्क्वायर। तो ये देखिए इसका स्क्वायर आप यहाँ पे वो लिख देंगे तो सी माइनस ए का स्क्वायर और प्लस के अंदर क्या आ जाएगा, डी माइनस बी का स्क्वायर वो आ जाएगा। और ये देखिए नीचे आपको क्या लिखना है, टू, है ना, और साथ में ओ ए और इंटू के अंदर ओ बी है वो लिखना है। तो ये देखिए अंडरूट के अंदर आपने क्या लिख दिया, ए स्क्वायर प्लस के अंदर बी स्क्वायर, ठीक है, और अंडरूट के अंदर आपने लिख दिया सी स्क्वायर प्लस का डी स्क्वायर। तो ये देखिए नीचे तो आपको ये देखिए अंडरूट वाली टर्म है वो मिल गई, ये आपको वो चाहिए। अब ये देखिए ऊपर हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन वो करते हैं, तो ये कैलकुलेशन करते हैं आपके पास क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। अच्छा प्रश्न है, यूनिक है ना, यूनिक प्रश्न है, तभी एग्जाम के अंदर वो पूछा गया है। तो इसको देखिए मैं मिटा रहा हूँ, वापस अगर समझना है तो वीडियो को आप पीछे कर लेना, समझ में आ जाएगा। वैसे कुछ है नहीं, है ना, सिर्फ अगर आपको कोज्या सूत्र ध्यान में है तो कोज्या सूत्र ही तो लगाया, बाकी तो कुछ किया नहीं। और कोज्या सूत्र अगर आपने एक बार बीच में रिवीजन हमने कर लिया तो आपके कोई दिक्कत है वो नहीं आएगी। अभी देखिए इसको हम कोष्टक को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपके पास ये देखिए माइनस का निशान तो बाहर है, और देखिए इसको हम ओपन करेंगे तो सी स्क्वायर प्लस के अंदर क्या आएगा, ए स्क्वायर और माइनस क्या हो जाएगा, टू ए बी हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार ये देखिए डी माइनस बी का होल स्क्वायर हम ओपन करते हैं तो आपके पास क्या आएगा, डी स्क्वायर प्लस के अंदर बी स्क्वायर, ठीक है, और माइनस के अंदर क्या आ जाएगा, टू डी बी है वो आ जाएगा। अभी देखिए बाहर क्या आपके पास माइनस है तो ये माइनस हो जाएगा, है ना, ये भी माइनस हो जाएगा और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये निशान भी माइनस है ना, ये भी माइनस और ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब ये देखिए ए स्क्वायर से ए स्क्वायर काट दिया, बी स्क्वायर से बी स्क्वायर वो काट दिया, सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कट गया और डी स्क्वायर से डी स्क्वायर वो कट गया। और आपके पास ये देखिए ऊपर क्या बचा, टू ए बी है ना, ये देखिए टू ए बी और साथ में आपके पास क्या बचेगा, टू डी बी है वो बच जाएगा, है ना, टू डी बी है वो बच जाएगा। और यही आपको चाहिए, है ना, यही तो आपको चाहिए। आपके पास ये देखिए टू ऊपर से आप कॉमन ले लेंगे तो आपके पास वो क्या आएगा, ए बी प्लस के अंदर क्या आएगा, बी डी है वो आ जाएगा। और ये देखिए नीचे आपके पास एक मिनट एक मिनट, ये देखिए ये क्या है, टू ए सी है, ठीक है। और यहाँ पर भी क्या आएगा, ए सी आएगा और यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, ए सी आ जाएगा। और दो से दो आपने नीचे वाला काट दिया और यही आपको सिद्ध करना था, है ना। कोस थीटा बराबर ऊपर तो आपके पास क्या बचा, ए सी प्लस का बी डी और नीचे आपके पास ये देखिए अंडरूट ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर और अंडरूट सी स्क्वायर प्लस का डी स्क्वायर। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप मान लेना एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन आपके बुक के अंदर ये एक ही है वो दे रखा है ना, तो इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करते हैं, आपको है ना ऐसा प्रश्न भी वो मिलेगा कि कोई भी चार शीर्षों के कोऑर्डिनेट वो दे देगा और ये पूछ लेगा कि कौन सा चतुर्भुज बनने वाला है, वर्त बनेगा, आयत बनेगा या समांतर चतुर्भुज बनेगा या फिर सम चतुर्भुज वो बनेगा। तो ये देखिए इसका आप कैसे वो पहचान करेंगे, तो सबसे पहले तो आप क्या करना है, सभी दूरियाँ वो निकालनी है ना। ये देखिए अगर आपके पास इस प्रकार के कोई चतुर्भुज है ना, इसके आपके पास ये देखिए शीर्ष क्या है, ये ए है, ये बी है, ठीक है, ये आपके पास सी है और ये आपके पास डी है। तो आपको सबसे पहले तो वही काम करना है, ये सबसे पहले आप ए बी दूरी वो निकालेंगे, है ना, बी सी दूरी निकालेंगे, सी डी है वो निकालेंगे और डी ए है वो निकालेंगे, ठीक है। फिर अगर आपके पास क्या आ जाए, चारों दूरियाँ बराबर आ जाएँ तो आपके पास दो कंडीशन वो बनती हैं। चारों दूरियाँ बराबर वो किसकी होती हैं, एक तो होती हैं आपके पास वर्ग की, है ना, एक क्या होती है समचतुर्भुज की। तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये वर्ग बनेगा या समचतुर्भुज, तो चारों दूरियाँ बराबर और फिर अगर आप विकीर्ण निकालेंगे तो दोनों विकीर्ण भी अगर आपके पास बराबर आ जाए, है ना, चारों भुजाएँ बराबर और दोनों विकीर्ण बराबर, तो आपको क्या मिलेगा, वर्ग वो मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास चारों भुजाएँ बराबर हो और विकीर्णों की लंबाई वो बराबर ना हो तब आपके पास क्या आएगा, समचतुर्भुज आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार अगर आपके आमने सामने की भुजाएँ बराबर हो मिल जाए, मतलब डी ए का मान हो बी सी के बराबर मिल जाए और सी डी का मान हो ए बी के बराबर मिल जाए, तो आपके पास फिर दो कंडीशन बनती हैं। एक तो क्या हो सकता है, आयत हो सकता है, एक क्या हो सकता है, समांतर चतुर्भुज हो सकता है। तो आपको कैसे पता चलेगा, वही विकीर्णों से वो पता चलेगा। अगर विकीर्ण भी दोनों बराबर हैं तो आपके पास क्या हो जाएगा, आयत हो जाएगा। अगर विकीर्ण बराबर नहीं है तो आपके पास क्या आ जाएगा, समांतर चतुर्भुज आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए समरी टाइप मैंने लिख दिया है, ये आपको नोट वो कर लेना है, ठीक है। और वैसे भी आपको शायद पता होगा, नहीं पता है तो टेंथ वाला सिलेबस आप करेंगे तब आपको ध्यान में वो आ जाएगा, ठीक है। वही चीज़ें यहाँ पे हैं, यहाँ पे आपको मतलब समरी टाइप वो मैंने लिख दी एकदम छोटे से नोट्स के रूप में, और ये अगर आप रीडिंग वो लगा लेंगे तो आपका काम वो चल जाएगा। टू डी के अंदर तो कम से कम वो काम आपका चल हो जाएगा, है ना, एकदम बढ़िया तरीके से वो चल जाएगा। ये देखिए वर्ग बराबर आपके पास वापस एक बार पढ़ लेते हैं, चारों दूरियाँ बराबर होती हैं और विकीर्ण भी आपको है वो बराबर मिलेंगे, ठीक है। सम चतुर्भुज के अंदर आपको चारों दूरियाँ बराबर मिलती हैं लेकिन विकीर्ण बराबर होने होते हैं, ठीक है। ये देखिए इसको मिटा देता हूँ ताकि आपको लिखने के अंदर वो दिक्कत ना हो ना। एक आप बना लेना ना चतुर्भुज आप बना लेना और जिसके सिर से आप ए बी सी डी वो ले लेना।
ओके, फिर ये देखिए आपके पास वो क्या आएगा, आयत आमने सामने की भुजा क्या होती है, बराबर होती है, और विकीर्ण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। और समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, आमने सामने की भुजा होती है लेकिन बराबर विकीर्ण वो बराबर नहीं होते हैं। इसके अलावा ये देखिए पाँच नंबर का पॉइंट आपके पास क्या है, चतुर्भुज के विकीर्णों के मध्य बिंदु संपाती होते हैं ना। चतुर्भुज के मध्य बिंदु के जो विकीर्ण, सॉरी चतुर्भुज के जो विकीर्ण होते हैं उनके मध्य बिंदु क्या होते हैं, संपाती होते हैं। जैसे मान लीजिए ऊपर मैंने है ना ये रहा है ना, ये देखिए ये आपके पास क्या था, चतुर्भुज था, ठीक है। ये आपके पास क्या है, ए पॉइंट है, ये आपके पास क्या है, बी पॉइंट है। तो ये देखिए एसी का जो मध्य पॉइंट है ना, एसी का मध्य पॉइंट मान लीजिए आप क्या मानते हैं, पी मानते हैं, ठीक है। और बीडी का मध्य पॉइंट मान लीजिए आपके पास क्या है, क्यू है। तो पी बराबर क्यू होगा, है ना, हमेशा क्या होगा, पी बराबर क्यू होगा। ये आपके कब है वो काम में आएगा, जब आपके पास जैसे ये देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, आपको तीन शीर्ष तो दे देगा और चौथा शीर्ष अगर आपसे पूछेगा तो आपकी ये चीज़ है वो काम में आएगी कि चतुर्भुज के विकर्णों के मध्य बिंदु हमेशा क्या होते हैं, संपाती होते हैं। तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन नंबर आठ को हम करते हैं, तो यही काम आपके पास सबसे पहले देखिए ए पॉइंट है, ये आपके पास बी पॉइंट है, ये आपके पास सी पॉइंट है, ये आपके पास क्या है, डी पॉइंट है। तो हम ए बी का मान वो निकालते हैं। तो ये देखिए ए बी का मान आपके पास हो क्या जाएगा, आठ माइनस का दो मतलब छः का वर्ग कितना हो गया, छत्तीस, ठीक है। और चार माइनस माइनस प्लस का दो मतलब छत्तीस, ठीक है। तो छत्तीस छत्तीस कितने हो गए, बेहतर हो गए, ओके। तो अनुरूट के अंदर आपके पास क्या आ गया, बेहतर आ गया। फिर आप बीसी की वैल्यू निकालेंगे तो ये देखिए बीसी का मान आपके पास हो क्या आएगा, पाँच माइनस का आठ मतलब माइनस का तीन का वर्ग कितने हो गए, नौ, ठीक है। और फिर ये देखिए सात माइनस का चार, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। तो ये देखिए वैल्यू कितनी हो गई, अनुरूट अठारह हो गया, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, सी डी की वैल्यू निकालेंगे तो ये देखिए सी डी बराबर आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस का एक और माइनस का पाँच, तो वापस से माइनस छः का वर्ग कितना हो गया, छत्तीस, ठीक है। और फिर देखिए एक माइनस का सात, तो वापस से कितना हो गया, छत्तीस। तो ये देखिए इसका मान भी कितना हो गया, अनुरूट बहत्तर। फिर आप क्या निकालेंगे, डी ए है वो निकालेंगे, है ना, डी ए की वैल्यू वो कितनी होगी, तो देखिए डी ए का मान आपके पास वो क्या आ जाएगा, वापस से माइनस का एक और माइनस का दो मतलब माइनस का तीन का वर्ग नाइन, ठीक है। फिर ये देखिए एक और माइनस माइनस प्लस का दो, वापस तीन का वर्ग कितना हो गया, नाइन। तो ये देखिए आपके पास क्या आ गया, अनुरूट अठारह। तो ये देखिए आपके पास क्या है, आमने सामने की भुजाएँ तो क्या आ रही हैं, अब बराबर आ रही हैं। अब आपके पास क्या हो सकता है, या तो आपके पास वो आयत हो सकता है या आपके पास क्या हो सकता है, समांतर चतुर्भुज हो सकता है। तो आपको कैसे पता चलेगा, अब हम विकर्णों की दूरियों निकालेंगे। तो ये देखिए एसी का मान निकालेंगे और बीडी का मान वो निकालेंगे। तो एसी बराबर आपके पास वो क्या आएगा, ये देखिए ए और सी, तो इसके अंदर क्या आ जाएगा, पाँच माइनस का दो मतलब तीन का वर्ग कितना हो गया, नाइन, ठीक है। और सात और माइनस माइनस प्लस का दो तो नौ का वर्ग वो कितना हो जाएगा, इक्यासी। तो इक्यासी और नौ कितने हो गए, अनुरूट नब्बे हो गए। और यहाँ पे देखिए बी डी की वैल्यू आप निकालेंगे तो ये देखिए बी और डी माइनस का एक और माइनस का आठ तो माइनस का नौ, तो इसका वर्ग तो कितना हो गया इक्यासी। और इसी प्रकार ये देखिए एक माइनस चार मतलब तीन का वर्ग कितना हो गया नौ, तो ये देखिए इसका मान भी कितना आपके पास अनुरूट नब्बे। ओके, मतलब आपके सामने है ना क्या चीज़ आई, आपके पास आमने सामने की भुजाओं की लंबाई है वो क्या आ गई, समान आ गई है ना, अनुरूट बहत्तर अनुरूट बहत्तर और अनुरूट अठारह और अनुरूट अठारह, और दोनों विकीर्णों की लंबाई भी आपके पास वो क्या आ गई, सेम है वो आ गई। तो ये देखिए चारों जो निर्मित आकृति है वो क्या बन गई आपके पास, आयत है वो बन गया, ठीक है। इस प्रकार से आपको करना पड़ेगा, इसके अलावा कोई शॉर्टकट नहीं है कि आपको कोई जैसे शीर्ष से देखते ही पता लग जाए कि हाँ ये आयत होगा ये वर्ग होगा, आपको चारों बिंदुओं से दूरियों निकालनी पड़ेगी, ए बी दूरी है, बी सी है, सी डी है, ठीक है। वहाँ से आपके पास एक निष्कर्ष आएगा। फिर आपके पास मतलब अगर आमने सामने की भुजाएँ तो आपके पास दो कंडीशन बनते हैं, या तो क्या बनता है आयत बनता है, या क्या बनता है समांतर चतुर्भुज बनता है। फिर आप क्या निकालेंगे, विकीर्णों की लंबाई निकालेंगे। तो अगर विकीर्ण भी बराबर मिल गए तो आपके पास क्या हो जाएगा, आयत हो जाएगा। अगर विकीर्ण बराबर नहीं है तो आपके पास क्या बन जाएगा, समांतर चतुर्भुज बन जाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न पूछ लिया करते हैं। तो ये देखिए बच्चों वाले क्वेश्चन है और आपने मतलब इतने बड़े हो गए यही करते करते, तो ये तो आपको पता ही है। अब बात करते हैं, देखिए आज के वीडियो का लास्ट प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न भी पूछ लिया करते हैं एग्जामिनर, कभी कभी आ जाते हैं ना, छोटे छोटे प्रश्न, अगर इजी प्रश्न पूछने हो तो ऐसे प्रश्न देगा एग्जामिनर। ओके, अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ऐसे प्रश्न भी पूछ लिया करते हैं कभी कभी, है ना। चतुर्भुज का चौथा शीर्ष ज्ञात कीजिए, जबकि अन्य शीर्ष आपके पास है एक तीन दो चार तीन तीन, ठीक है। तो ये देखिए हम चतुर्भुज वो बनाते हैं, ठीक है, आप कैसा भी वो बना लीजिए। ये ए पॉइंट है आपके पास, इसके कोऑर्डिनेट आपको एक तीन वो दे रखे हैं। ये आपके पास बी पॉइंट है, इसके कोऑर्डिनेट आपको दो और चार दे रखे हैं। ये आपके पास सी कोऑर्डिनेट है, इसके कोऑर्डिनेट आपके पास तीन तीन है, और ये आपने डी मान लिया और इसके कोऑर्डिनेट आपने एक्स और वाई मान लिए। अब आपको ये पता है कि चतुर्भुज के जो विकीर्णों के मध्य पॉइंट है वो क्या होते हैं, संपाती होते हैं। तो ये देखिए हम क्या करेंगे, एसी का मध्य पॉइंट वो निकालेंगे और बराबर क्या हो जाएगा, बी डी के मध्य पॉइंट के। तो ये देखिए आपके पास क्या आ जाएगा, एसी का मध्य पॉइंट आपके क्या मिलेगा, ये देखिए एक्स वन प्लस का एक्स टू बटे दो होता है, तो तीन प्लस का एक चार बटे दो मतलब आपके पास क्या आएगा, दो आएगा, ठीक है। इसी प्रकार ये देखिए तीन प्लस का तीन मतलब छः बटे दो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी, तीन आ जाएगी। और ये किसके बराबर आएगा, बी डी के मध्य पॉइंट के। तो इसका मध्य पॉइंट आपके पास क्या आएगा, एक्स प्लस का दो, है ना, एक्स प्लस का दो और नीचे के भाग किसका देंगे, दो का देंगे। और ये देखिए वाई प्लस का चार और नीचे क्या आएगा, दो आएगा, ठीक है। तो ये देखिए आपके पास ये दोनों क्या होंगे, आप एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, और वाई कोऑर्डिनेट है वो क्या हो जाएंगे, आपस में वो बराबर हो जाएंगे। तो एक्स प्लस का दो है ना बट्टे दो और बराबर क्या होगा, दो होगा। तो एक्स प्लस दो बराबर क्या हो गया आपके पास है वो चार आ गया, ठीक है। और एक्स बराबर आपके पास है वो क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार ये देखिए वाई प्लस का चार है ना बराबर क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, और वाई बराबर आपके पास क्या आ जाएगा, छः माइनस का चार मतलब दो आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए चौथा शीर्ष आपको क्या मिला, दो और दो, ठीक है। ये आपके पास क्या है, चतुर्भुज का चौथा शीर्ष है। अब ये देखिए आज के वीडियो में तो इतना ही है, क्योंकि आज मैंने आपको पहले ही एक वीडियो डाल दिया था तो टाइम भी कम था, लेकिन आज से हमारी शुरुआत हमको इस बुक की वो करनी थी। अब कल से थोड़ी क्लास का वो टाइमिंग रहेगा लगभग नब्बे से सौ मिनट का, ठीक है। अगर मेरे को टाइम मिला है ना तो मैं हो सकता है कि दिन के अंदर दो वीडियो भी डाल दूं, लेकिन एक वीडियो तो डेफिनेटली आपको मिलेगा। वो टाइमिंग मैंने आपको बता दिया कि लगभग कोशिश यही रहेगी लगभग नब्बे से सौ मिनट की क्लास हो, क्योंकि ज़्यादा बड़ी क्लास है तो फिर आप ऊब जाते हैं, है ना, समझ में नहीं आता, तो क्लास हम छोटी रखेंगे। अगर टाइम रहेगा तो हम दो वीडियो डाल देंगे, ठीक है, क्योंकि अलग अलग टाइमिंग के अंदर आप देखेंगे तो टू डी वो ज़्यादा समझ में आएगी। अगर आप क्लास को रेगुलर देखेंगे कि दो घंटे की क्लास है और मैं दो घंटे के अंदर वो देख लूँगा, तो फिर आप लास्ट के अंदर वो नहीं समझ में आएगा। तो क्लास को मैं छोटी रखूँगा, लेकिन टाइम मिलेगा तो दिन के अंदर आपको दो वीडियो मिल जाएंगे।
आप अपनी सुविधा के अनुसार जब आपका अच्छा मूड हो, पढ़ने का मूड हो, तब आपको क्लास है वो देखनी है, ठीक है? क्योंकि एकदम बढ़िया से समझेंगे, ये आपको औरों से अलग वो लेकर जाएगा, ठीक है? टू है वो मैंने आपको पहले भी बताया, लगभग आप ये मान के चलना कि जो तैयारी करते हैं वो फिफ्टी परसेंट इसको छेड़ते भी नहीं है ना, देखते भी नहीं है कि टू के क्वेश्चन आएँगे या नहीं आएँगे। और ये भी हो सकता है कि 2016 की तरह क्वेश्चन वो पंद्रह बीस भी पूछ लिए जाएँ, ठीक है? कुछ भी हो सकता है, तो आपको एकदम बढ़िया से समझना है। कल हम क्या पढ़ेंगे, सेक्शन फॉर्मूला वो पढ़ेंगे, वापस से मध्य बिंदु के कोऑर्डिनेट किस प्रकार है ना, अंतः विभाजन, बाह्य विभाजन, वो सब हम कल वो पढ़ेंगे, ठीक है। और मैंने आपको पहले भी बताया था, वापस से एक बार बोल देता हूँ, माध्यिका है, है ना, जो हमारी अंतःवर्त की त्रिज्या, अंतः केंद्र है, बहिष् केंद्र है, इनको एक बार आप पढ़ लीजिए ताकि कल वाला वीडियो एकदम बढ़िया से आप समझ जाएं। इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।